नमस्कार दोस्तों, मैं Sunil Singh Jasrotia, teacher government higher secondary school boys Kathua से आज आठवीं का हिस्ट्री के सब्जेक्ट से एक नया यूनिट लेने जा रहा हूँ। उस नए यूनिट का नाम है weavers, iron smelters and factory owners. ये एट्थ क्लास की हिस्ट्री का सिक्स्थ यूनिट है। इस यूनिट में हमने जैसे कि टाइटल में हमने बताया Weavers. Weavers हम किनको बोलते हैं? जिनको हम हिंदी में जुलाहा कहते हैं। जुलाहा क्या करते हैं? ये कपड़ा बुनने का काम करते थे। तो आज हम इस चैप्टर में ये बताएंगे कि जो Weavers थे वो भारत के अंदर उनकी क्या इम्पोर्टेंस थी या भारत के अंदर उनका क्या कंट्रीब्यूशन था, लेकिन बाद में वो किस तरह से जो है उनका डाउनफॉल आ गया या किस तरह से जो है वो धीरे-धीरे अपने इस प्रोफेशन को धीरे-धीरे छोड़ते गए। दूसरी बात करेंगे हम Iron Smelters. Iron Smelters वो लोग थे जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ के अंदर या लोहे का काम करते हैं, यानी कि लोहे को पिघलाते हैं या लोहे से कोई भी नए औजार यहाँ तैयार करते हैं। इसी तरह से तीसरा आ गया Factory Owners. Factory Owners का मतलब हो गया जो उद्योगों के मालिक थे। तो इस पूरे चैप्टर में हम इन तीन चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे। सबसे पहले आएगा कि Weavers, कि जुलाहे कौन थे या जुलाहों ने किस तरह से भारत में कंट्रीब्यूशन दिया और किस तरह से उनका डिक्लाइन हुआ। दूसरा आ गया Iron Smelters, जो लोहे का औजार बनाते थे, तो उन वो किस तरह से अपना प्रोफेशन चलाते थे और किस तरह से वो डेवलप हुआ और किस तरह से वो डिक्लाइन हो गए। तो इस तरह से हम इस चैप्टर में ये चीज़ पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले कि इस यूनिट को हम स्टडी करें तो इस यूनिट को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट जो रहेगा उसमें हम कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के बारे में जानेंगे। दूसरे पार्ट में हम आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि इस पूरे यूनिट के अंदर दो इंडस्ट्रीज़ के ऊपर फोकस है। पहले कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री किस तरह से भारत के अंदर फ्लोरिश हुई, किस तरह से जो है वो डेवलप हुई और किस तरह से बाद में वो डिक्लाइन हो गई। सेम इसी तरह जो है हम आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ को पढ़ेंगे सेकंड पार्ट में कि किस तरह से जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ थी भारत के अंदर वो फ्लोरिश हुई, किस तरह से वो डेवलप हुई। तो इससे पहले कि हम इस चैप्टर को कंटिन्यू करें तो सबसे पहले आपने पढ़ा होगा कि this chapter tells the story of crafts and industries of India during British rule by focusing on two industries. इस चैप्टर में जो दो स्टोरीज़ हैं, पहली स्टोरी आ गई कॉटन टेक्सटाइल की कि किस तरह से भारत के अंदर कॉटन टेक्सटाइल डेवलप हुई और किस तरह से फ्लोरिश हुई। दूसरा हम बात करेंगे कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो भारत में किस तरह से आई और किस तरह से वो डेवलप हुई थी।
तो इन्हीं दो इंडस्ट्रीज़ के ऊपर हम आज बात करेंगे। Both these industries were crucial for industrial revolution in the modern world, क्योंकि जितना भी औद्योगिक विकास या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, औद्योगिक क्रांति हुई, वो दो औद्योगिक क्रांति जो थी वो इन्हीं दो इंडस्ट्रीज़ के ऊपर बेस्ड थी, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ और कॉटन टेक्सटाइल, क्योंकि ये भारत की और दुनिया की सबसे ओल्डेस्ट जो हैं इंडस्ट्रीज़ हैं। इसी तरह से mechanised production of cotton textile made Britain the foremost industrial nation in the nineteen century. Nineteen century का सबसे एडवांस या सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल जो नेशन बना वो इंग्लैंड बना, और उसका सबसे बड़ा रीज़न जो था कि वो दुनिया का सबसे बड़ा जो है इंडस्ट्रियल नेशन कैसे बना, क्योंकि सबसे पहले वहाँ पे मैकेनाइज्ड प्रोडक्शन हुई कॉटन टेक्सटाइल की, यानी कि उन्होंने सबसे पहली टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के अंदर। दूसरा बच्चों, and when the its iron and steel industry start growing from eighteen fifties, और दूसरा जो ब्रिटेन जो था, जो इंडस्ट्रियल नेशन बना, उसका दूसरा बड़ा कारण था आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़। जैसा कि हमने बताया कि आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री जो है वो एटीन हंड्रेड फिफ्टीज़ में इंग्लैंड में आई थी, और Britain came to be known as the the workshop of the world. तो वो वर्ल्ड की सबसे बड़ी वर्कशॉप बन गया आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में। तो ये जैसा कि मैंने बताया बच्चों कि दोनों इंडस्ट्रीज़ ऐसी थी जिसके बेस्ड पे जो था, जो ब्रिटेन था वो दुनिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल नेशन बना, और वही देश ऐसा था जहाँ पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई। तो इस तरह से इसको हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बर्थ प्लेस भी कहते हैं इंग्लैंड को। तो कहते हैं the industrialisation of Britain had a close connection with the conquest and colonisation of India. Bharat को जीतना और भारत के ऊपर उपनिवेश बनाने, इसका इंडस्ट्रियलाइजेशन से बड़ा क्लोज कनेक्शन था इंग्लैंड का, क्योंकि ब्रिटेन अगर भारत का, भारत को उपनिवेश ना बनाता या भारत के ऊपर अपना उसका कंट्रोल ना होता तो शायद वो दुनिया का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल नेशन ना बन पाता। क्योंकि जैसे you have seen या you have see the chapter two, how the East India Company interest in trade led to occupation of the territory. तो जैसा कि आपको पता है कि आपने सेकंड चैप्टर में भी ये सुना है या पढ़ा है कि किस तरह से जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका जो मेन इंटरेस्ट था व्यापार के ऊपर, वो मेन काम यही था कि वो भारत के साथ ट्रेड करना चाहते थे और जिसके कारण उन्होंने यहाँ की टेरिटरी के ऊपर अपना कंट्रोल किया। And how the pattern of trade change over the decades, और धीरे धीरे जो है वो अपना ट्रेड का पैटर्न जो है वो भी बदलते चले गए।
In the late eighteen century the company was buying goods in India and exporting them to England. तो कहते हैं लेट एटीन सेंचुरी में, यानी कि एंड ऑफ एटीन सेंचुरी में जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो क्या करती थी कि भारत से गुड्स को, सामान को खरीदती थी और फिर वो एक्सपोर्ट करती थी इंग्लैंड में या यूरोप में। यानी कि इंग्लैंड में और यूरोप में वो क्या करती थी, यहाँ से सामान खरीद के उन जगहों पे बेचती थी and making profit through this sale, और इस तरह से वो अपना वो प्रॉफिट कमाते थे। तो with the growth of industrial production, कहते हैं जैसे ही वहाँ पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की ग्रोथ बढ़ी, जो ब्रिटिशर्स थे, जो जहाँ जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी या ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट थे, began to see as a vast market for their industrial products. तो भारत उनके लिए एक बहुत बड़ी मार्केट बन गई, एक बहुत विशाल मार्केट थी, ताकि वो अपना इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स जो थे वो भारत को बेच सकते थे और यहाँ से रॉ मटेरियल को लेके वो अपने देश में इंडस्ट्रीज़ के अंदर लगा सकते थे। And over the time manufacture goods from Britain began flooding India. अब वो क्या करते थे, यहाँ से बहुत मात्रा से रॉ मटेरियल ले जाते थे और वहाँ पे तैयार माल करके, यानी कि जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स वहाँ पे बना के वो दोबारा वापस भारत के अंदर जो है वो बेच देते थे ज़्यादा दाम में। तो इस तरह से बच्चों वो ट्रेड करते थे भारत में। And how did this affect the Indian crafts and industry. लेकिन बच्चों आपको पता होना चाहिए कि जिस तरह से वो ये ट्रेड करते थे, इससे भारत का जो क्राफ्ट था या भारत की जो खुद की इंडस्ट्रीज़ थी वो धीरे धीरे जो है वो ख़त्म होती गई। इसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा वो हम इस यूनिट के अंदर पढ़ेंगे। And this is the question we will explore in this chapter. तो ये क्वेश्चन जो है हम यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे कि ब्रिटेन में जो इंडस्ट्रीज़ लगी या भारत से जो उन्होंने ट्रेड किया, तो उसका भारत की इंडस्ट्रीज़ के ऊपर या हमारे जो क्राफ्ट्स थे उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा। तो कहते हैं अराउंड 1750, तो 1750 के आसपास, before the British conquered Bengal, जब ब्रिटिशर ने बंगाल के ऊपर अपना कंट्रोल नहीं किया था, तो India was for the world largest producer of the cotton textile. तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा कॉटन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर था, यानी कि भारत में कॉटन टेक्सटाइल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता था। और इंडियन टेक्सटाइल जो था लॉन्ग बीन रिनाउंड, Both for their fine quality and exquisite craftsmanship. तो कहते हैं उस समय जो भारत का टेक्सटाइल था वो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रिनाउंड था या फेमस था, क्योंकि उसके दो रीज़न थे कि क्यों वो इतना फेमस था या क्यों इतना रिनाउंड था। तो बच्चों ये पता होना चाहिए कि वो हमारा जो कॉटन टेक्सटाइल था वो वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा फाइन क्वालिटी का था, यानी कि सबसे बढ़िया क्वालिटी का था। और दूसरा एक्विसाइट क्राफ्टमैनशिप, यहाँ के जो क्राफ्ट थे उसकी नक्काशी या उनकी कारीगरी जो थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी। दूसरा, they were extensively trade in South East Asia, और भारत का मुख्यतः जो व्यापार था वो साउथ ईस्ट एशिया से था, यानी कि साउथ ईस्ट एशिया में कौन से कंट्रीज थे, जैसे जावा था, सुमात्रा था, पेंगांगी था, ये कुछ जगह थे जिस एरिया से भारत का ट्रेड होता था। इसके अलावा वेस्ट एंड सेंट्रल एशिया, जो पश्चिम और मध्य एशिया था, उसके साथ भी भारत का ट्रेड होता था। From sixteenth century European trading companies began to buying Indian textile for the sale in the Europe. तो कहते हैं सिक्सटीन सेंचुरी से जितनी भी यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज भारत में आई, चाहे वो फ्रेंच थी, चाहे वो पुर्तगीज़ थी, चाहे वो ब्रिटिशर्स थे, तो इन सभी ने क्या किया कि भारत का जो इंडियन टेक्सटाइल जो था वो यहाँ से उन्होंने ख़रीदा और यूरोप में जाके वो सेल किया। तो इस तरह से जो है ये प्रॉफिट कम कमाते थे या प्रॉफिट लेते थे। तो इस तरह से कहते हैं जो memories of the flourishing trade and craftsmanship of the Indian weaver is preserved in the many words still current English and other languages. आज भी अगर हम इंग्लिश या उनकी भाषाओं का, यूरोपियन भाषाओं की बात करें, तो उसमें भारत के जो कॉटन टेक्सटाइल का जो ट्रेड है या जो हमारे क्राफ्टमैनशिप थी इंडियन Weavers की, उनके वर्ड्स जो हैं आज भी उन किताबों में या उन वर्ड्स में आज भी दर्ज हैं। It is interesting to trace the origin of such words and see what they tells us. तो आज भी इंडियन वर्ड्स जो हैं यूरोपियन डिक्शनरीज में मिलते हैं। तो जैसे words tells us the histories, अब कौन से वर्ड्स हैं जो हिस्ट्री से उन्होंने हमारे से लिए हैं, जैसे European trader first encounter fine cotton cloth from India carried by Arab merchants. कहते हैं जो यूरोपियन ट्रेडर्स थे तो सबसे पहले जो फाइन कॉटन क्लोथ वो भारत से ले जाते थे, तो सबसे पहले वो खुद नहीं आए, सबसे पहले उन्होंने क्या किया, जो अरब के मर्चेंट्स थे, अरेबियन मर्चेंट्स के द्वारा वो ट्रेड करते थे। तो जो अरब के मर्चेंट थे in Mosul in present day Iraq, वो कहाँ थे? वो इराक के अंदर थे, यानी कि उसको पुराना नाम इराक का मोसिल था। तो मोसिल से जो है उनका सारा व्यापार होता था। And so they began referring to all finely woven textile as a muslin. तो उन्होंने क्या किया, जितने भी फाइन क्वालिटी के जो टेक्सटाइल थे उनका नाम मोसलिन रख दिया। A word that acquired wide currency when the Portuguese first came to India. तो इस तरह से सबसे पहले जो फाइन क्वालिटी का जो नाम था वो जो भारत से जो चीज़ें ले गए उनके ऊपर उन्होंने उसका नाम रख दिया। तो दूसरा, भारत में जब पुर्तगीज़ आए, जो पहली बार जब पुर्तगीज़ भारत में आए, first came to India in the search of spices. तो सबसे पहले जब वो आए तो वो आए थे किस लिए बच्चों? वो सिर्फ मसालों की तलाश के लिए आए थे। And they landed in Calicut. तो कैलिकट में वहाँ पे वो सबसे पहले लैंड हुए। And on the on the Kerala coast in the south west India. तो जो साउथ वेस्ट इंडिया का जो केरल कोस्ट था वहाँ पे सबसे पहली बार पुर्तगीज़ लैंड हुए और उस जगह का नाम था कालीकट। तो दो जो टेक्सटाइल, कॉटन टेक्सटाइल थी which took back to Europe along with spices came to be called calico. तो कहते हैं जब वो मसाले लेके और उसके साथ कॉटन टेक्सटाइल लेके वापस यूरोप में गए तो वहाँ पे जाके उन्होंने क्या किया, इसका नाम जो है कैलिको रख दिया। जो कॉटन टेक्सटाइल का नाम ही कैलिको रख दिया। कहते हैं ये नाम उन्होंने कहाँ से ड्राइव किया, ये नाम कैलिकट से लिया। And subsequently the calico become the general name for all the cotton textile. आज यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जनरली जो नाम है कॉटन टेक्सटाइल का वो कैलिकियो नाम से जाना जाता है। तो यानी कि ये नाम जो था ये भारत से ही ड्राइव किया उन्होंने कैलिकट एरिया से। तो इसी तरह से there are many other words, इसके अलावा और काफ़ी वर्ड ऐसे हैं जो which point to popularity of Indian textile in western market. तो आज भी वो वेस्टर्न मार्केट में उतने ही फेमस हैं वो नाम जो भारत की टेक्सटाइल से उन्होंने लिए थे। तो यानी कि इंडियन नेम्स को उन्होंने इमिटेट करके जो है वहाँ पे अपना इन यूरोपियन मार्केट को फ्लोरिश किया। इसी तरह से from 1680s there started a craze for printed Indian cotton textile. तो कहते हैं 1680 के बाद भारत का जो प्रिंटेड इंडियन कॉटन टेक्सटाइल था उसकी बहुत ज़्यादा क्रेज़ थी इंग्लैंड में और मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर for their exquisite floral designs. तो जो उसका एक्सक्विसाइट फ्लोरियल डिज़ाइंस था उसके लिए सबसे ज़्यादा फेमस थे। दूसरा फाइन टेक्सचर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थे और तीसरा उसकी रिलेटिव चीपनेस, यानी कि उसका जो बाकी कपड़ों के साथ उसका जो कॉस्ट थी वो ज़्यादा सस्ती पड़ती थी। इस तरह से जो इंग्लैंड में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ की भारत की बहुत ज़्यादा, भारत की जो कॉटन टेक्सटाइल थी उसकी इंग्लैंड के अंदर बहुत ज़्यादा क्रेज़ थी। और उसके पीछे मैंने रीज़न बता दिया बच्चों कि जैसे यहाँ का जो फ्लोरल डिज़ाइन था उनके कॉटन के कपड़े के ऊपर, इसके अलावा जो हमारा फाइन टेक्सचर था, इसके अलावा जो उनकी रेट्स थे या कॉस्ट थी, तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा क्रेज़ थी वहाँ पे। इसके अलावा जो रिच पीपल थे इंग्लैंड के, including the queen herself wore cloth of Indian fabrics, तो इवन जो वहाँ की क्वीन थी वो भी भारत के कॉटन जो है फैब्रिक्स, इंडियन फैब्रिक्स को ज़्यादा पसंद करते थे और ज़्यादा उसी को इस्तेमाल करते थे। तो इस तरह से हमने बताया कि जो ब्रिटेन था, ब्रिटेन के अंदर ब्रिटिश जो इंडियन कॉटन टेक्सटाइल था वो बहुत ज़्यादा फेमस था। लेकिन इसका क्या इन्फ्लुएंस रहा इंग्लैंड के ऊपर? By the eighty early eighteen century, worried by the popularity of Indian textile, wool and silk makers in England began protesting against the import of Indian cotton textiles. तो अर्ली एटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे वो बहुत चिंतित हो गए कि अगर इंडियन टेक्सटाइल इसी तरह से पॉपुलैरिटी लेती रही, या ये इंडियन टेक्सटाइल या वूल या सिल्क जो मेकर्स हैं वो अगर इसी तरह से पॉपुलर होते गए तो जो ब्रिटिश जो इंडस्ट्रीज़ थी वो धीरे धीरे कोलैप्स हो जाएगी। तो इस तरह से उन्होंने क्या किया, सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटीज़ में the Britain British government enacted a legislation banning the use of printed cotton textile chintz in England. तो उन्होंने क्या किया कि 1720 में एक लेजिस्लेशन में कानून पास किया कि जिसके तहत उन्होंने क्या किया कि हमारे जो प्रोडक्ट्स थे, जो इंडियन कॉटन टेक्सटाइल थी, उसको बैन कर दिया गया। And this act was known as a Calico Act, और इस एक्ट का नाम भी कैलिको एक्ट ही रखा, यानी कि ये नाम भी उन्होंने कहाँ से ड्राइव किया, कैलिकट से लिया। तो जो भारत का कैलिकट एरिया था वहीं से भी उन्होंने ये एक्ट भी बना लिया। तो एट the same time, तो इसी समय क्या हुआ, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज थी had just began to develop in England, क्योंकि इसी समय टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो थी वो धीरे धीरे डेवलप हो रही थी इंग्लैंड के अंदर, जिसकी वजह से unable to compete with Indian textile, और वो भारत का कंपटीशन नहीं कर पा रहे थे। जिससे क्या हुआ, जो इंग्लिश प्रोड्यूसर्स थे wanted a secure market within the country by preventing the entry of Indian textile. तो जो ब्रिटिशर जहाँ इंग्लिश जो प्रोड्यूसर्स थे वो नहीं चाहते थे कि इंडियन टेक्सटाइल किसी तरह से जो है उनकी मार्केट के अंदर एंटर कर जाए। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, अपनी मार्केट को सिक्योर करने के लिए उन्होंने इंडियन टेक्सटाइल को एंट्री देने से प्रिवेंट कर दिया, रोक दिया।
तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, the first to grow the under government protection was calico printing industry. उन्होंने क्या किया, जो भी कैलिको प्रिंटिंग इंडस्ट्री थी गवर्नमेंट ने उसको अपनी अंडरटेकिंग में ले लिया, ताकि वो क्या कर सकें, जो इंडियन डिज़ाइंस थे वर now imitate. तो वो चाहते थे कि जो इंडियन डिज़ाइंस थे वो उनको इमिटेट कर सकें, और उन्होंने इमिटेट करके जो है वैसे ही कपड़े उन्होंने अपने देश में बनाना शुरू कर दिया। इसी तरह से जो कंपटीशन था with Indian textile also led to search of for technological innovation in England. और दूसरा उन्होंने क्या किया, वहाँ पे इंग्लैंड के अंदर नई नई टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस की, ताकि वो क्या कर सकें कि जो इंडियन, अ, जो कॉटन टेक्सटाइल था उसका कंपटीशन कर सकें। तो इस तरह से उन्होंने पहला एक इनोवेशन का काम किया। और इसी इनोवेशन की कड़ी में उन्होंने क्या किया, in 1764 the spiny jenny was invented. तो उन्होंने क्या किया, स्पाइनी जेनी जो थी वो इन्वेंट कर दिया। अब स्पाइनी जेनी क्या होता है, spinning jenny a machine by which a single worker could operate several spindles on to which thread was spun when the wheel was turned all spindles rotated. तो ये स्पाइनी जेनी ये था, ये भारत से ही उन्होंने सीखा कि किस तरह से उन्होंने क्या किया कि जो स्पिंडल्स से एक आदमी ही स्पिंडल्स को घुमाता था और उसी से थ्रेड जो थे वो स्पन होते थे, और इसी तरह से जो व्हील घूमता था और स्पिंडल्स जो थे वो रोटेट होते थे। तो ये जॉन के द्वारा जो है ये इन्वेंट किया गया, which increase the productivity of traditional spindles. तो वो चाहते थे कि जो इंडियन कॉटन टेक्सटाइल की तरह वो भी अपना ट्रेडिशनल स्पिंडल्स जो है उसकी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना चाहते थे। इसके अलावा जो दूसरा उन्होंने जो मेन काम किया वो था invention of the steam engine, कि उन्होंने स्टीम इंजन की खोज की by Richard Arkwright. Richard Arkwright के द्वारा जो था स्टीम इंजन की खोज हुई 1786 में, जिसने क्या किया, रिवोल्यूशनाइज्ड कॉटन टेक्सटाइल वीविंग। तो जिससे क्या हुआ, जो कॉटन टेक्सटाइल वीविंग थी उसमें एक नई क्रांति आ गई। And cloth could be now be woven in immense quantities and cheaply too. तो कहते हैं जो कपड़ा बना वो बहुत लार्ज क्वांटिटी में उन्होंने बनाना शुरू कर दिया और सस्ते दामों में बनाना शुरू किया। इस तरह से उन्होंने इंडियन मार्केट या इंडियन, अ, जो कॉटन टेक्सटाइल थी उनके साथ कंपटीशन करने की कोशिश की। लेकिन कहते हैं however the Indian textile continue to be dominant in the world trade till the end of eighteen century. लेकिन इंडियन टेक्सटाइल जो था फिर भी कंटिन्यू जो था डोमिनेंस में रहा और एंड ऑफ एटीन सेंचुरी तक वर्ल्ड में इसका जो भारत का ट्रेड था वो तब भी डोमिनेंस रहा।
और यूरोपियन जो ट्रेडिंग कंपनीज थी, जैसे डच थे, फ्रेंच थे, इंग्लिश थे, made enormous profit out of this flourishing trade. और भारत के इस फ्लोरिशिंग ट्रेड से ब्रिटेन, डच और फ्रेंच ने जो है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाया। तो इस तरह से जो है भारत के अंदर जो है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ फ्लोरिश हुई। अब कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ फ्लोरिश होने की वजह से भारत में इंडस्ट्रीज़ जो है वो डेवलप हुई और ब्रिटिशर्स ने क्या किया, भारत के अंदर बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ कॉटन टेक्सटाइल की इनकॉर्पोरेट करना शुरू कर दी। लेकिन उससे क्या हुआ, जो हमारे Weavers थे उनको नुकसान हुआ और लैक ऑफ Weavers जो थे वो अपना प्रोफेशन छोड़ गए, वो उस प्रोफेशन की जगह एग्रीकल्चर लेबर का काम करना शुरू कर दिया उन्होंने एक, और दूसरा उन्होंने जो अपना जो ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन था उसको धीरे धीरे छोड़ते गए। तो इससे क्या हुआ कि धीरे धीरे जो हमारा इंडियन टेक्सटाइल था वो भी धीरे धीरे डिक्लाइन हो गया। अब वो डिक्लाइन क्यों, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस थे, क्योंकि आ, सबसे पहले जो ब्रिटिश टेक्सटाइल था या यूरोपियन या अमेरिकन मार्केट्स में उनकी डिमांड वहाँ पे कंपटीशन बढ़ गया, तो इस वजह से जो इंडियन जो कॉटन टेक्सटाइल था उसकी मार्केट डाउन हो गई। दूसरा जो एक्सपोर्ट होता था कॉटन टेक्सटाइल का इंग्लैंड में, वो अब बंद कर दिया गया। ताकि बंद किस तरह से किया, उन्होंने हाई जो ड्यूटीज़ लगा दी, इम्पोज कर दी ऑन इंडियन टेक्सटाइल, ताकि वो इंपोर्ट ना हो सके ब्रिटेन के अंदर। इसी तरह से जो थाउजेंड ऑफ Weavers थे इंडिया के अंदर, उन्होंने अपना एम्प्लॉयमेंट छोड़ दिया और जो बंगाल के जो Weavers थे उनकी कंडीशन इतनी ख़राब हो गई कि उन्होंने सारा प्रोफेशन जो था अपना छोड़ दिया और जो यूरोपियन कंपनी थी उन्होंने इंडियन गुड्स को ख़रीदने से मना कर दिया। इस तरह से जो है धीरे धीरे जो था भारत का जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज थी वो धीरे धीरे ख़त्म होने चलेगी। तो इस तरह से अब इस यूनिट में हमने बताया कि किस तरह से कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ भारत के अंदर फ्लोरिश हुई और बाद में किस तरह से ब्रिटेन के साथ उसका कंपटीशन हुआ और धीरे धीरे किस तरह से जो ब्रिटेन की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उन्होंने किस तरह से भारत की जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज थी आस्ता आस्ता उन्होंने इसको डाउन कर दिया। तो इस तरह से इस चैप्टर में हमने पार्ट वन में ये पढ़ा कि किस तरह से कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री भारत में फ्लोरिश हुई, उसके पीछे क्या रीज़न थे और कि क्या कौन से रीज़न थे बाद में इसका ये डाउनफॉल हुआ, डिक्लाइन हुई। लेकिन अब नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे कि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के और कौन से रीज़न थे जिसके कारण वो भारत से डिक्लाइन होगी, और इसके बाद हम पढ़ेंगे कि भारत में आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ जो थी वो किस तरह से फ्लोरिश हुई। तो ये सारा पार्ट वन में था। इसके अलावा जो अगला टॉपिक होगा वो पार्ट सेकंड में हम इसको कवर करेंगे। Thank you, thank you very much.